हलो गाइस तो आज हम अपने नोवल पीत और वेगस की स्टोरी में थर्ड चैप्टर एक्स्प्लेंड करेंगे तेकिन उससे पहले मुझे आपसे सॉरी बूलना है क्योंकि मेरे एक्जाम थे जिसकी वज़े से मैं रिकॉर्डिंग नहीं कर पाई थी और इसकी वज़े से प्रणिंग में जब पीत को होसाता है तो वो अपनी बॉड़ी में पेन फील करता है और उसकी लोवर बॉड़ी बहुत ही ज्यादा दर्थ कर रही होती है और उसकी पूरी बॉड़ी पर निसान बने हुए थे जो की हिक्कीस के थे जैसे ही वो अपनी आंके खोले की कोजस क करता है उसे सब कुछ धुनला दिखाई देता है मानों उसने कोई बुरा सपना देखा जैसी ही वो पूरी तरह से होस में आता है उसे रात की सारी बाते याद आने लगते हैं और वो घबरा जाता है और बोलता है नहीं यह सच नहीं हो सकता नहीं यह सच नहीं होना चाहिए मैं आसा करता हूँ ये सिर्फ एक सबना हो उसके आँखों के सामने वो सारी चीज़े आने लगती है किस तरह से वो दरबाज़े तोड़कर गर के अंदर आता है और किस तरह से पकड़ा जाता है जितना वो उन बातों को सोच रहा था वो उतना ही जादा परिशान हो रहा था और उसे उतना ही जादा गुसा आ रहा था वो अपने दोनों हादों को उठाता है और घड़े होने की कोसिस करता है मगर उसकी मसल्स बहुत जादा दर्द कर रही थी मगर फिर भी वो जबस जस्ती उठने की कोसिस करता है तबी पास से आवाज आती है तुम उठ गए और पीत जल्दी से पीछे की ओर खिसक जाता है बिना सामने की ओर देखे और बोलता है वेगस मुझे जाने दो जैसे ही वो ऐसा बोलता है उसे पता चलता है कि उसकी आवाज बहुत ही भारी हो गई थी और उसका गलाभी सूख रहा था वेगस बोलता है ओ तुम उठ गए ठीक है अच्छा ही है तबी पीत चिलाता है यू बास्टर वेगस जग उठाता है और उससे पानी गलास में डालता है और इसमाइल करता है और वो जिस कंडिशन में पीत को देख रहा था उसे बहुत ही ज़्यादा साटिसफेक्शन हो रहा था जितना वेगस पीत को घूर रहा था उतना ही पीत डर रहा था वो अपने पैरों के बल बैठने की कोसिस करता है हाँ उसके हाथ बंदे हुए थे मगर फिर भी वो अपने आपको डखना चाहता था वेगस बोलता है ये लो पहले ये पी लो और वो पानी का गिलास पीत के मुझे सामने रखता है तब ही पीत जोर से अपना सर हिलाता है और पानी का गिलास खिर जाता है और पीत बोलता है मुझे नहीं चाहिए चाहे मैं कितना भी प्याजा क्यों ना हूँ मैं मरना पसंद क करूंगा लेकिन तुम्हारे हाथ से पानी कभी नहीं पिऊंगा वेगस बोलता है जिद और पीट ये शुनकर वेगस की योड़ देखने लगता है पीट वो सब याद नहीं करना चाहता था जो कि वेगस ने उसके साथ में किया था वेगस चिलाते हुए बोलता है इसे पियो और वो जबजस्ती पीट का फेस आगे करता है और उसको पकड़कर गलास से पानी प्लाने लगता है मगर पीट बहुत कोसिस करता है और वो पानी नहीं पीता तब ही वेगस गुसे में आके वो पानी का गलास उसके मुह में डाल देता है और उसको फोर्स करता है पानी पीन चला गया था बेगस बोलता है ये तो अच्छा है कि मैं तमारे लिए पानी ले आया वरना मुझे तो तमारे बैट के साइड में खाली गिला सकना चाहिए तुम्हें सिर्फ थोड़ी सी चोट पहुंची है और तुम मरना चाहते हो छोड़ो भी तुम्हें इसकी आदत हो जाएगी वेगस हस्ते हुए बोलता है वो आके बढ़ता है और बैट के सिर्फाने जाकर बैट जाता है पीत बहुत ही ज़्यादा गुसे में था वो चाहता था कि उसके सामने चक्कू हो और वो वेगस को मार दे मगर पीत कुछ नहीं ही बोलता वो चुप बैठा रहता है वेगस बोलता है तुम जानते हो पीत तुम बहुत अच्छे हो और तुम ज़्यादा अच्छे लगते हो जब तुम जिद करते हो ये कहते हुए वेगस पीत के करीब और करीब जाने लगता है पीत खबराते हुए बोलता है पीत कितना भी स्ट्रॉंग क्यों न हो मगर आज उसकी कंडिशन ऐसी थी कि वो बता नहीं सकता क्योंकि उसने कभी भी ऐसा कुछ फेस नहीं किया था वेगस बोलता है मैं चाथा भी नहीं हूँ कि तुम मुझे से प्यार करो बस तुम मझे सैटिसफाइड कर दो उतना ही काफी है और वो मजा की अव्य में हसने लगता है पीथ वेगस की ओर देखता है और बोलता है साइकोपैत वेगस बोलता है अगर मान लोग किनको ये पता चलता है कि उनका फेबरेट बॉड़ी गार्ड मेरे साथ ऐसा कुछ कर रहा है तो बताओ उसे कैसा फील हो पीथ बोलता है तुम कमजोर हो तुम किनका सामना नहीं कर स लगते वेकस को कुसा थाय 창시 प्रहा ऐसे पकड़ लेता है और चिलाते वंव बोलता थे पीजुने तुम एक सबति पूर ही से कहते हुए हुई यह इंव वेकश पीजुत को से पकड़ लेता है और उसके चाटा मारता है पीत फिर भी चुप नहीं होता और बोलता है तुम एक दिन मरोगे तुम ना लूजर हो तुम सिर्प पीठ पीछे ही ऐसा कर सकते हो तुम मेरे बोस के इनसे कभी भी नहीं जी सकते तुम इसी तरा चोरी चुपे और पीट पीचे ही ऐसा सब कुछ कर सकते हो क्योंकि तुम कायर हो यह सुनकर बेगस को और भी गुसा आने लगता है और वो गुसे में पागल होने लगता है पीट बोलता है तुम क्या सोचते हो तुम मेरे साथ में यह सब करोगे तो इससे किनको कुछ भी में और भी फरक पड़एगा मेरी जैसे उसके पास मैं बहुत है मेरे साथ मैं ऐसा कुछ करके तुम कुछ नहीं जीत पाओगे तुम एक लूजर हो तेजी से आवाज वहती है और बेगस बहुत तेज पीत के फेस पर जाटा मारता है जिसे की पीत पैट पर ही गिर जाता है और पीत के मुझ से खूर निकलने रखता है बेगस बोलता है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई तुम सच में मारना चाहते हो और बेगस पीत के बालों को कीचता है और उसके सर को जोर से पैट में मारता है और पीद बोलता है, ठीक है, करो, मार डालो मुझे, अब ही मार डालो क्योंकि मैं मरना चाहता हूँ, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मैं आज मरू या कर, मैं अभी भी मरने के लिए तयार हूँ वेगस बोलता है हाँ तुम मौट के बारे में बात कर रहे हो तुबताओ किस तरह की मौट चाहते हो तुम वेगस बोलता है तुम चिन्ता मत करो तुम मरोगे तो जरूर लेकिन पहले मैं तुम्हें एसास दुलाऊंगा की पेइनफुल देथ होती क्या है और वो उसके बालो को तेजी से कीशता है और पीत गवरा जाता है और बोलता है तुम तुम ये क्या करने जा रहे हो वेगस अपना पैंडो तारता है और अपना अंडर्वेर भी ये देखकर पीत का दिल तेजी से जाडवने लगता है और वो बुरी तरह से घवराने लगता है और वो बोलने लगता है मैं तुमें कभी माफ नहीं करूँगा इस जिन्दगी में तु कभी नहीं वीगस बोलता है तुम अपने मूह का इस्तिमाल बहुत करते हो क्यों ना इस इस्तमाल कुछ अच्छे काम के लिए करो बहुत अच्छे से इस्तमाल करना आता है ना तुम्हें अपने मूग का चलो मैं भी देखता हूं कितना अच्छा है जैसे ही वो यह सब्द बोलता है पीत गवरा जाता है और उसे समझ में आ जाता है आखिर में वो क्या करने वाला है पीत बोलता है भले ही मैं कितना भी चकमी क्यों ना हूं लेकिन मैं अईसे ऐसा नहीं करने दे सकता नहीं फिर से तो मैं ऐसा नहीं करने दूँगा और इसी के साथ हमारा चेप्टर के लिए देखते रहें स्टोरी बक्स